इस वीडियो में हम बात करेंगे important questions, most likely questions जो यूनिवर्सिटी के पेपर में पूछा जा सकता है Business Economics semester 5 का। I hope आपका FA और जो कॉस्ट था वो बहुत अच्छा पेपर गया होगा। तो अभी जो है Business Economics के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग देख लेते हैं। देखिए ये मॉड्यूल 1 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, ठीक है। चाहिए तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, नहीं तो ये वीडियो को पूरा ध्यान से देख लीजिएगा क्योंकि मैं इसको समझाने वाला हूँ कि जैसे मॉड्यूल 2 का है, मॉड्यूल 3, मॉड्यूल 4 का, शॉर्ट नोट्स का, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं मोस्ट लाइकली जो यूनिवर्सिटी के पेपर में रहेंगे, ठीक है। दूसरा हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, जो है प्रीवियस ईयर के जो है क्वेश्चंस पेपर विथ नोट्स के साथ, ये मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। तो वीडियो पूरा ध्यान से देखिएगा। साथ में कैसे स्टडी करना है और कौन से ऑप्शनल चैप्टर्स हैं ये मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में बताऊंगा, ओके। मतलब अगर आपने साल भर कुछ नहीं पढ़ाई किया है और अगर आपने साल भर पढ़ाई भी किया है तो ये दोनों के लिए वीडियो सेम है। जिन लोगों ने कुछ नहीं पढ़ा है वो आराम से जो है 40 से 50 मार्क्स ले आएंगे ये वीडियो देखने के बाद, ठीक है। और जिन लोगों ने पढ़ा है वो 70 भी ला सकते हैं सर, 80 भी ला सकते हैं सर, 90 भी ला सकते हैं, मतलब वो बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये वीडियो आप पूरा ध्यान से देखना, ठीक है। जो भी मैं समझाऊंगा पूरा एक नोट डाउन कर लेना और उसके हिसाब से स्टडी स्टार्ट कर देना। आपके पास 2 दिन है, वो आराम से अच्छे से पढ़ो, आ, बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे, ठीक है। और ये वीडियो अगर अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और वीडियो अगर आपको जो मैं समझाना चाहता हूँ अगर आपको समझ में आ गया कि हाँ सर समझ में आ गया, ये बस इतना ही पढ़ना है, तो एक कमेंट कर देना, ठीक है। पेपर देने आने के बाद कमेंट करना या पहले भी कमेंट कर देना, ताकि जो है मुझे समझ में आए कि हाँ जो मैं बता रहा हूँ वो आपके लिए यूज़फुल है या नहीं है। इससे मोटिवेशन मिलता है कि भाई जो आपको बताया गया वो सारी चीज़ें समझा या नहीं समझा, तो एक कमेंट के थ्रू जो है आप हमें रिप्लाई कर सकते हैं कि हाँ सर समझ में आ गया, ठीक है। चलिए तो अब जो है सबसे पहले हम लोग ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज़रूरी नहीं सेम टू सेम ये यूनिवर्सिटी में ऐसी क्वेश्चन पूछे। देखो काफ़ी टाइम क्या होता है, क्वेश्चन तो सेम ही रहता है। अब जैसे मान लीजिए हमने पढ़ाई किया था ये दोनों question, role of social infrastructures in education, role of social जो है इंफ्रास्ट्रक्चर्स इन हेल्थ, और क्वेश्चन क्या पूछ लिया, ये दोनों पूछा ही नहीं यूनिवर्सिटी के पेपर में। पूछ क्या लिया, इंपॉर्टेंस ऑफ सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर्स। तो सर क्या करना है, कोई बात नहीं, आराम से आपने जो एजुकेशन में पढ़ा है ना, जो हेल्थ में पढ़ा है, वही पॉइंट लिख देने का। याद रखना इकोनॉमिक्स डेवलपमेंट एक पॉइंट है, आप इधर पे भी लिख सकता है। यहाँ पे क्या आएगा, इकोनॉमिक्स डेवलपमेंट के लिए आता है सर इकोनॉमिक्स का। अब ये एजुकेशन किस लिए किया जाता है, लोगों का इम्प्रूवमेंट के लिए ना, तो उसको वर्ड क्या है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इम्प्रूव करना।
सर ये हेल्थ सर्विस, तो life expectancy health services improvement करना, तो सर तीन पॉइंट तो आपको यहीं से मिल गया सर। अच्छा सर जो रिसोर्सेज हैं उसको सही से यूटिलाइज करना, सर चार पॉइंट हो गया। अब बताओ सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर का मीनिंग लिखा, चार से पाँच पॉइंट लिख दिया, हो गया ना मार्क्स। तो काफ़ी टाइम बच्चे लोग बोलते हैं कि सर ये क्वेश्चन पढ़ा और ये नहीं आया तो, तो देखो बेटा जो ये क्वेश्चन तुम पढ़ोगे ना तो उससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आया तो लिखने का उतना एबिलिटी आपका होना चाहिए। इसके लिए बोलता हूँ कंसेप्ट क्लियर करो, समझे कि नहीं समझे, राइट। अब जैसे मान लीजिए ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, अब ऐसे दस सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के जगह पे सेवन पूछ सकता है या कुछ और ही घुमा के क्वेश्चन पूछ लेगा, बट वहाँ पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट रहेगा, ठीक है। तो अब जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या है, उसका क्या गोल्स है, अगर आपको ये दो कंसेप्ट क्लियर है तो आप आराम से आंसर लिख लोगे, क्योंकि सस्टेनेबल गोल्स तो चैप्टर में एक ही एक ही चैप्टर है और उसी में से ही क्वेश्चन लिखना है। बात समझ में आ गई, राइट। अब जैसे मान लीजिए एफडीआई है या एमएनसीज है, अब एफडीआई का रोल पूछ लेगा या एमएनसीज का एडवांटेज डिसएडवांटेज। तो अगर रोल पूछा तो ये जो एडवांटेज का पॉइंट है लिख दो रोल के अंदर, एफडीआई के अंदर। सिर्फ डिसएडवांटेज का आपको क्या करना, पॉइंट्स पढ़ना है। तो डिफ़िकल्ट है क्या सर? नहीं डिफ़िकल्ट है। पढ़ने का मैं तरीका आपको बता रहा हूँ कि क्वेश्चंस जो है कैसे भी पूछ सकता है, बट आपको जो है इस तरीके से पढ़ना है ताकि जो है आप आराम से आंसर लिख सको। सर इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका सॉल्यूशन ये बेटा कि देख, जैसे आप क्या कर, नोट्स ले। अब नोट्स लेना मतलब क्या करना, जैसे नोटबुक उठाने गए, नोटबुक में ऐसे चार पेज में डिवाइड कर दे, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन के पॉइंट लिख दे, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू के पॉइंट लिख दे, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री के पॉइंट्स लिख दे, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर के पॉइंट्स लिख दे। और ये पॉइंट्स का क्या कर, ये पेपर का किधर पे सामने स्टिक कर ले। तेरे को सबसे पहले क्या याद होना चाहिए बेटा, पॉइंट्स याद होना चाहिए। क्या याद होना चाहिए? पॉइंट। क्योंकि जब तुझे पॉइंट याद होगा तो वहाँ पे जो है तेरा समझ जाना फिफ्टी परसेंट काम खत्म हो गया। अब तेरा फिफ्टी परसेंट का काम क्या है कि भाई तेरे को इंग्लिश उतना आना चाहिए ताकि तुम इंग्लिश में थोड़ा सा एक्सप्लेन कर सको, राइट, है ना। तो ये क्या हो गया, यहाँ से आराम से इस तरीके से तुम पढ़ेंगे तो आपका कंसेप्ट भी क्लियर होगा, पॉइंट्स भी याद रहेगा और एक्सप्लेनेशन भी कर सकते हैं, ठीक है। अब मॉड्यूल टू का अगर आप देखोगे तो मॉड्यूल टू मैं हमेशा एडवाइस करता हूँ कि आप पहले मॉड्यूल टू कीजिए और फिर उसके बाद जो है जहाँ पे भी मैं लेक्चर्स लेता हूँ वो क्लास में मैं वही बोलता हूँ कि भाई पढ़ाता भी पहले हूँ कि मॉड्यूल टू पढ़ाता हूँ पहले और उसके बाद फिर मॉड्यूल फोर पढ़ाता हूँ, क्योंकि ये दोनों पढ़ लिया तो आराम से जो चालीस से पचास मार्क्स हो जाएगा। और इसमें क्या है, सेलेक्टेड क्वेश्चन है। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पे काफ़ी लोग क्वेश्चन पूछते हैं, सर स्ट्रक्चर और इंस्ट्रूमेंट ऑफ मनी मार्केट दोनों एक ही क्वेश्चन का आंसर लिख सकते हैं क्या? बेटा नहीं, नहीं एक साथ नहीं लिख सकते, डिफरेंट, दोनों का अलग अलग क्वेश्चन है।
ठीक है। अब जैसे इंट्रोडक्शन रिफॉर्म्स है, अब देख बेटा इसका स्ट्रक्चर है, इंस्ट्रूमेंट है और रिफॉर्म्स है, ये तीनों में से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट जो है यूनिवर्सिटी के पेपर में रहेगा। लेकिन क्या बेटा ऐसा लिखा रहेगा डिस्कस द वेरियस इंस्ट्रूमेंट? नहीं, वो क्यों ऐसा नहीं रहेगा ना, उसका भी मैं आपको बताऊंगा, डोंट वरी, वो यूनिवर्सिटी का पेपर आपको दिखाऊंगा मैं, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए स्ट्रक्चर ऑफ कैपिटल मार्केट और रिफॉर्म्स इन कैपिटल मार्केट, ये दोनों में से कोई एक क्वेश्चन कंपलसरी आपके पेपर में रहेगा ही रहेगा, हंड्रेड परसेंट लिख लो, हंड्रेड परसेंट रहेगा। बस आपको क्वेश्चन पहचानने में नहीं आएगा, बट क्वेश्चन तो रहेगा ही रहेगा, ठीक है। उसके बाद फिर जैसे मान लीजिए रोल ऑफ सेबी है, ठीक है, security exchange board of India. उसके बाद ये शॉर्ट नोट्स है, ठीक है। अच्छा, मॉड्यूल टू कर लिया और मॉड्यूल फोर कर लिया। सर ये मॉड्यूल थ्री में क्या करना है? देख बेटा ये वाला एक पार्ट कर ले और ये वाला एक पार्ट क्वेश्चन कर ले। अगर ये दोनों क्वेश्चन तूने कर लिया मतलब तेरे को आराम से जो है दस मार्क्स इस मॉड्यूल थ्री से आ जाएगा तुझे, टेन मार्क्स जो है आराम से स्कोर कर सकता है, क्योंकि ये दोनों क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन तो रह गई, चाहे पाँच मार्क का रहने दे या दो एक मार्क का जो है एक या दो मार्क्स का ऑब्जेक्टिव्स में रहने दे, बट क्वेश्चन तो रहेगा पक्का, ठीक है। तो ये मॉड्यूल टू का, मॉड्यूल थ्री का कर लिया, ठीक है। अच्छा, पूरा वीडियो ध्यान से देखना, पूरा बहुत सारी चीज़ें मैं आपको समझाऊंगा, ओके। और मॉड्यूल टू में जो है ये तो पूरा करना है भाई। देखो क्वेश्चन नंबर वन टू थ्री, ये तीनों में से जो है आराम से दो क्वेश्चन आपके कवर हो जाएंगे, क्योंकि देख बेटा ये नेशनल एग्रीकल्चर पॉलिसी आएगा क्वेश्चन, ठीक है, ये प्राइसिंग पॉलिसी है और सोर्स ऑफ एग्रीकल्चर फाइनेंस। अब देख बेटा ये क्यों मैं बोल रहा हूँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएगा, क्योंकि अगर तुम सिलेबस देखेगा ना, सबसे पहले सिलेबस देखेगा तो उसके अंदर ना ये जो है यूनिट वाइज, जैसे पहला यूनिट है, दूसरा यूनिट है, तीसरा यूनिट है, चौथा यूनिट, तो ये इसके ऊपर ना, ये सिलेबस के ऊपर कौन सा चैप्टर तुम ऑप्शन में रख सकते हैं, कौन सा चैप्टर्स तुमको करना है, ठीक है। और कुछ Video Lecture जैसे कैपिटल मार्केट के ऊपर, मनी मार्केट के ऊपर, ये मॉड्यूल टू का पूरा ऑलमोस्ट जो है, जैसे national agriculture policy, pricing policies, agriculture finance, ये दोनों टॉपिक के ऊपर जो है वीडियोस, ठीक है, प्लस सस्टेनेबल डेवलपमेंट के ऊपर वीडियोस, ठीक है, और फर्स्ट चैप्टर के ऊपर जो है वीडियोस। तो ये कुछ लेक्चर्स जो है आठ से दस लेक्चर्स मैंने बनाए हैं, ठीक है, स्पेशल वो स्टूडेंट लोग के लिए जो कुछ भी साल भर में नहीं पढ़ाई करते या जिन लोग जो पढ़ाई भी करते हैं कि भाई लास्ट मोमेंट पे कुछ रिवीजन हो जाए, उसके लिए जो है हमने जो है पूरा कोर्स जो है प्रॉपर डिज़ाइन किया है, ठीक है। अब वो ऐप में सिस्टम में अवेलेबल है और मेरे यूट्यूब चैनल पे फ्री में भी कुछ, कुछ लेक्चर्स फ्री में भी अवेलेबल है। तो सिंपली तुमको क्या करना है बेटा, सर्च करना है, सर्च करना टॉपिक तुमको यूट्यूब पे मिल जाएगा, या तो फिर तुम डायरेक्टली हमारे ऐप पे विजिट कर सकते हैं, ठीक है। ऐप स्क्रीन पे दिख रहा है, वो ऐप को क्या करना, प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है और वहाँ से जाके तुम इकोनॉमिक्स का लेक्चर्स देख सकते हैं। सर लेक्चर्स बाय करेंगे तो उसके साथ क्या होगा, देखो बेटा लेक्चर्स का जो है ना बहुत मिनिमम प्राइस है, इतना प्राइस है कि भाई तुम ईजिली अफोर्ड कर सकता है, ठीक है। और वो एक बार ले लिया तो चार वीडियो देख लिया ना तो वर्थ हो जाएगा।
और तुम एक दिन के अंदर पूरा सिलेबस का समझ में आ जाएगा, अच्छा मॉड्यूल टू इतना आसान है, मॉड्यूल फोर इतना आसान है, इतना आसान है, ठीक है। प्लस तुमको क्या मिल जाएगा बेटा, नोट्स मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, नोट्स। और तीसरा चीज़ क्या होगा, तुम डायरेक्टली मुझे कॉल करके पूछ सकता है कि सर ये क्वेश्चन है, इसमें क्या करना है, सर मुझे फ़ोन पे समझाओ। मैं दस से पंद्रह मिनट आराम से फ़ोन पे तुमको समझा दूंगा टॉपिक, कुछ भी टॉपिक बिंदास तुम पूछ सकते हो। तो सर इतनी सारी सर्विसेज आपको मिल रही है, तो सिंपली जो है आप ऐप पे जाओ और वहाँ पे जो है जाके चेक कर सकते हो, ठीक है। और अगर आप ऐप पे नहीं कोर्स बाय करते हो कोई बात नहीं, इतना तो मैं इस वीडियो में बता दिया हूँ कि भाई ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये मॉड्यूल आप पहले कर लो, जैसे मैंने बताया आप मॉड्यूल जो है टू पहले कर लो और मॉड्यूल फोर आप कर लो, ठीक है। उसके अंदर भी कौन से क्वेश्चंस हैं वो भी मैंने आपको बता दिया, जैसे मॉड्यूल फोर के कुछ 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 क्वेश्चन है और ये मॉड्यूल टू के क्वेश्चन हैं। तो आप इतना खुद से भी फ्री में भी पढ़ सकते हो सर, है ना, बरोबर। नोट्स के लिए जो है अगर आप नोट्स देखो कि कुछ नोट्स फ्री में आप ऐप पे अवेलेबल है, पूरा सिलेबस का नोट्स फ्री में क्वेश्चन आंसर फॉर्म में अवेलेबल है, लेकिन जो मैंने नोट्स बनाया है वो कोर्स के अंदर है, ठीक है, क्वेश्चन आंसर फॉर्म में, जिससे आपको समझ में आया ना। बोलते हैं ना सर ये क्वेश्चन है तो कितना पॉइंट्स लिखना है, कैसे आंसर्स लिखना है ना, पूरा डिटेल। अच्छा एक बेटा और चीज़, पेपर में प्रेजेंटेशन कैसे करना है उसका वीडियो फ्री में यूट्यूब पे अवेलेबल है, मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दूंगा वीडियो के नीचे, देख लेना एक बार पेपर प्रेजेंटेशन का, बिकॉज ये सबसे पहले इंपॉर्टेंट है कि भाई पेपर लिखना कैसे है वो समझ में आना चाहिए, बात समझ में आ गई, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखती हैं। तो मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो था वो मैंने डिस्कस कर लिया, ठीक है। डिटेल में और डिटेल में एनालिसिस करना है तो ऐप पे जाके तुम चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब ये कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर, जैसे मान लीजिए ये क्वेश्चन पेपर है आपका सिलेबस क्वेश्चन नंबर टू देख ले बेटा, यहाँ पे लिबरलाइजेशन पूछा है, देख यहाँ पे हेल्थ रिलेटेड पूछ लिया, यहाँ पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट पूछ लिया। क्वेश्चन नंबर टू में जैसे मॉडल जो टू का है ना, मॉडल जो टू है उसमें देख पहले पूछा नेशनल फीचर्स पूछ लिया एग्रीकल्चर पॉलिसी का, फिर different role sector financial institution. अब डिफरेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कौन सा है उसमें, एक जो है, अच्छा इसमें different role of financial institution, तो इसमें दो टाइप का, एक सोर्स ऑर्गेनाइज इंस्टीट्यूशनल है, एक जो है नॉन इंस्टीट्यूशनल। तो जो इंस्टीट्यूशनल है ना उसका तुम यहाँ पे एक्सप्लेन कर सकते हो, जैसे bank, cooperative bank, rural regional bank, NABARD bank. फिर उसके बाद जैसे ये रोल ऑफ पॉलिसी इनिशिएटिव, तो इसमें से कोई दो ही करना है तो आपका दो हो जाएगा। ये जो मॉडल थ्री का है वो क्वेश्चन नंबर फोर में पूछता है, देखो यहाँ पे आ गया एम एस एम ई का, हो गया दो क्वेश्चन कवर, है ना। फिर उसके जैसे मान लीजिए क्वेश्चन नंबर फाइव है तो ये क्वेश्चन नंबर फाइव कहाँ से, फोर से आया है सर, देखो ये सेबी का एक कवर हुआ, अगर वो भी नहीं हुआ तो देखो यहाँ पे मनी मार्केट का एक हो गया। फिर अगर एक कैपिटल मार्केट का देखो यहाँ पूछ लिया है, तो ऐसा नहीं है, ये जो क्वेश्चन दिया है ना ये क्वेश्चन आना ही आना है भाई, ठीक है।
ओके, तो ये आराम से जो है तुम्हारा कवर हो जाएगा, ठीक है। ये एक पेपर रहा, तो ये क्वेश्चन पेपर है। अच्छा, इसका PDF चाहिए और नोट्स चाहिए तो सिंपली जो है आप लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या तो यहाँ पे लिख देता हूँ I M A D U double D I N Educare E D C A R E Educare dot com, ठीक है। ये जो है वेबसाइट है, इस वेबसाइट पे जाके तुम ये पूरा नोट्स एक्सेस कर सकता है, ठीक है। कुछ फ्री में नोट्स हमने प्रोवाइड कर दिया इतना कि भाई बहुत सारे बच्चे नहीं अफोर्ड कर सकते या नहीं करना उनको, कोई बात नहीं, आप जो है हमारे वेबसाइट पे जाके फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। बट ये है कि थोड़ा सा वहाँ पे जो बहुत थोड़ा सा लॉन्ग आंसर्स मिल जाएगा, बट उसको थोड़ा शॉर्ट ब्रीफ में क्वेश्चन आंसर फॉर्म में जो है कर दिया आपके अंदर बस, ठीक है। तो थोड़ा सा जो वैल्यू पे करेगा तो उसको एक्स्ट्रा सर्विस तो मिलना चाहिए, राइट, है ना। तो फिर भी लेकिन फ्री में भी इतना अवेलेबल है कि भाई तुम आराम से पास हो सकते हो, ठीक है। बाकी अगर तुमको ईज़ करना है, ईजिली पढ़ना है, तो उसके लिए जो है तुम ऐप पे विजिट कर सकते हो, ठीक है। ओके, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा मैं। ओके ना, तो आपको समझ में आ गया सर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन सा है, कौन सा चैप्टर ऑप्शन में डाल सकते हैं, है ना। तो ये जो है सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस के जो लिंक होंगे वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सिंपली जाके चेक कर लेना। ओके, आपके कुछ क्वेश्चंस होंगे तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। और आपको वीडियो कैसा लगा अभी आप मुझे बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। सर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने दिया है वो यूज़फुल है कि नहीं है, ठीक है, वो समझा आपको, ठीक है। एक चीज़ और है, ये सिलेबस के ऊपर जो है मैंने डिटेल पूरा लेक्चर्स बनाया है, ठीक है, ऐप के अंदर, जिसके अंदर बताया कि ये सिलेबस में कौन सा चैप्टर तुम ऑप्शन में डाल सकते हैं, कौन सा चैप्टर्स पढ़ सकते हैं, वो मैंने डिटेल में बनाया। तो ऐप पे उसके लिए तो है आपको विजिट करना पड़ेगा, ठीक है, विजिट करके वहाँ पे चेक कर सकते हैं। बट मैक्सिमम मैंने आपको बता दिया कि ऑप्शनल में टू मॉड्यूल कर लीजिए और फोर्थ मॉड्यूल कर लीजिए पहले। अगर ये दो मॉड्यूल भी अच्छे से कर लेते हैं, बाकी ऑब्जेक्टिव्स कर लेते हैं। ऑब्जेक्टिव्स कहाँ से मिलेगा सर? वो ऐप के ऊपर फ्री में है। ऐप के अंदर जो है जाओगे, स्टडी मटेरियल सेक्शन के अंदर जाओ, वहाँ पे फ्री में तुम डाउनलोड कर सकते हो। सो I am sure कि आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और शेयर जरूर करना, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।